Hey everyone, welcome to Pranika The Glam. और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ एक सिंपल ट्रिक जिससे आप अपनी आइब्रो को घर पर ही शेप कर सकते हैं। अगर कहीं अर्जेंट शादी या पार्टी में जाना होता है या कहीं बाहर किसी मीटिंग में जाना होता है और अगर आपकी आइब्रो शेप नहीं है तो बहुत ही वियर्ड फील होता है। और अगर हमारे पास पार्लर जाने का टाइम नहीं है तो इससे बड़ी ट्रेजेडी मुझे नहीं लगता कि लड़कियों की लाइफ में होती होगी। तो इस सिंपल ट्रिक से आप घर पर ही अपनी आइब्रो को पाँच मिनट में शेप कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले चाहिए होगा अपने आइब्रो को शेप करने के लिए इस तरह का एक छोटा सा कोम। ये किसी भी पेंसिल किसी भी आइब्रो पेंसिल के साथ आपको इजीली मिल जाएगा। तो ये कोम आप यूज़ कर सकते हैं। और सबसे पहले आप अपने आइब्रो को शेप करेंगे, सॉरी कॉम करेंगे और उसे एक परफेक्ट शेप देने की कोशिश करेंगे। उसके बाद आप लेंगे ये रील, कोई भी रील ले सकते हैं। अगर आपके पास आइब्रो रील है तो इससे बेटर कोई भी आ, कुछ भी नहीं हो सकता। और अगर आपके पास आइब्रो रील नहीं है तो आप ये थ्रेड भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस थ्रेड को आप ले सकते हैं। इसका कोई परफेक्ट मेजरमेंट नहीं होता है, आप अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग इसको ले सकते हैं, लगभग इतना। और इसको तोड़ लेना है, जिसमें आप इसको इस धागे को लेकर इसको डबल करेंगे और डबल करने के बाद आप इसको नॉट लगा लेंगे। इस तरह से जब नोट लगा लेंगे आप, इसकी अच्छे से नॉट लगा लीजिएगा ताकि ये ओपन ना हो। अब ये जो नॉट वाला एरिया है, नॉट वाला जो कॉर्नर है और ये साइड वाला कॉर्नर, इसको पकड़ेंगे इस तरह से और इसको इस धीरे धीरे ऐसे फोल्ड करेंगे। और इसको कितना फोल्ड करना है, इसको फोल्ड करना है आपको ten times. One two three nine ten. Ten time होने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। और अब आपको अपने आइब्रो को शेप करना है, जैसे कि मैं कर रही हूँ। ये कैमरे में इतने अच्छे से हो नहीं पा रहा है, लेकिन अगर आप इस तरह से इसे यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आप मिरर में इसे बहुत अच्छे से कर पाएंगे। अभी मुझे यहाँ पे मेरी हेयर ग्रोथ भी ज़्यादा नहीं है और दिख भी नहीं रही है मुझे ठीक से, लेकिन ट्रिक यही है कि आप इस तरह से इसे बस खींचते जाएं, एक हाथ ऊपर एक हाथ नीचे करते जाएंगे तो ये सारे जो आपकी ग्रोथ है, एक्स्ट्रा ग्रोथ है, वो निकल जाएगी। इस तरह से कट कर लीजिए तो ये आपके आइब्रो हो गई शेप में। तो ट्रिक पसंद आई होगी और शायद आपको आ भी गया होगा कि कैसे आपको यूज़ करना है। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।